बेगु सराय के वीरपुर्थाना के पर्रागाउं में एक व्यक्ति की मौत हो गई थी। सभावी कुर्प से पूलिस की कस्टडी में स्वस्त व्यक्ति कोई जाए और अचानक से बाहर खावर आए कि उसकी मौत हो गई तो लोगों के मन में संका आएगी। इस घटना के पीछे भी कारण हुआ। सब लोगों के मन में चाहे उनके परिवार के लोग हों अगल वगल के लोग हों। क्या यहां मादमी जो निट्रल किस्म का आदमी है जिसने भी जहां सुना सबको लगा कि कैसे कोई स्वस्त व्यक्ति पुलिस की कस्टेटी में जाए और वहां उसकी मौत हो गई। कहीं न कहीं इस घटना में कुछ दूसरा भी एंगल हो सकता। पुलिस की निगरानी में अब सच क्या है आम जलता को इसे बात का हक है पूरा-पूरा जानने का उनके परिवार के लोगों का भी हक है कौमन आदमी का भी हक है कि सासन परसासन की लोगों को इस्तिति असपस्ट करनी चाहिए। परिवार के लोगों से आकर मिल लें और अगल वगल के लोगों से भी जो जानकारी मिल लें हम चाहेंगे कि सच क्या है यह बात लोगों तक आनी चाहिए। और यहाँ बात तब आएगी जब ठीक से उसकी जाच होगी अस्थानिये जो पुलिस की अधिकारी हैं अब इनसे जाच बिल्कुल नीटरल किसम से हो जाए यह संभव नहीं है सब लोगों की राय है तो उच्च अस्तर यह इसकी जाच हो ताकि सचाई क्या है परिवार के ल पुख यादव ने कहा कि नितीश सरकार के राज में घरीब लोगों की हत्या की जा रही है उन्होंने क्वारिंटीन सेंटर में बद इंतजामी का आरो भी नितीश सरकार पर लगाया यादव ने कहा कि बेहार में अपराधियों का मनोबल बढ़ गया है क्योंकि लोगडाउ कि पूरी पार्टी आज सरकों पर तीन मेहने एकत्तर दिन के बाद में कल भी आ रहा है एक तरफ कोरणा भारस से मौत दूसरी तरफ कॉरंटाइन में मौत तिस्टी तरफ लाटी और बोली से मौत चौथी तरफ भूग से मौत पांच में तरफ हाथ भत्याव छट्थी कि आप मजदूरों के अधिकार और संगर्ज को चिंडे हो और साथ भी तरफ अपरादियों का नंगा नाच बेगुसरा में तिन तीन बच्चों को पुलीस के साथ गांट से मार दिया गया अभी मौकामा में दो दलितों की हत्या कर दी गई लगातार राजनितिक नरसंगार बढ़ रहे हैं लॉक्डॉन में छो दर्जन से जादे हत्या हुई अभी बेगुसरा में किसानों की जमीन अधिकरन कर ली गई मौपजा नहीं मिला जिसके चलते लाठी चली है तो जन अधिकार पार्टी के अलावे कि आम आदमी गरीबों की आवाज कोई लग रहा है क्या कहा थे चपंदिन ये लोग सतापस कहा थे नितिश कुमार के पास कुछ है यह नहीं उन्होंने कहा मेरे पास संसाधन नहीं है मैं कहां से बच्चों को लाओं आकिर पप्पू या रख को यह लगा है क्यों लगनी प राजधानी से आएंगे तो घर में कॉरंटाई और सर्मिक ट्रेंस आएंगे तो जहां जानवर नहीं जा सकता वहां कॉरंटाई ये फर्क क्यों मजदूरों के कानून को क्यों खतम किया गिया सर्मिक क्या अधिकार को क्यों खतम किया गिया ये लराई है और ये आवाज जन और प्रशासन को अपराधियों के खिलाफ सक्त कारवाई करनी चाहिए। अगर अपराध पर नकेल नहीं कसी गई तो बेहार में उद्ध्युक दंदा खुलना मुश्किल होका है। पंजाब के सिरी टीवी के लिए बेगुसराय से संतोष प्रसाद की रिपोर्ट।